ब्लेड रिलेशन के बाद आज का मारा जो टॉपिक होगा वह होगा रैंकिंग अरेंजमेंग ठीक है इस टॉपिक में हम लोग देखेंगे किस तरीके से पिलाल हम लोग एक पर्टिकुलर रो होगा कॉलम होगा उसमें लोग बैठे होंगे किसी सेक्वेंस में उनका अपना ल हुआ सबसे पहले जैसे मान लिजिये आपके पास कोई पंसिंग है थ突然 आपके पास मतलब इस तरीके से मान लेते हैं हुआ है तो इस पंगति में किसी बैठ की अस्थान बायंसे कुछ ओ और दाभी सबसीं आपका यह समझने का नहιं уж होता है और यह स्थान यादि बैय से 10 साइट से माल लेज़े, suppose, बाय से यहाँ पर, एक सो, और दाएं साइट से, उसी व्यक्ति का स्थान, यह हो, यह हम लोग left, right, इसका बाय से माल लेते हैं, यह है, और दाएं से माल लेते हैं, क्या है, आर है, तो पूछेगा क्या, इसी व्यक्ति का, सेम, किसी दूसरे का नहीं, बाय से, किसी का स्थान यह है, और दाएं से कुछ और है, ठीक है, किसी भी एक पंग्ति में, यह जरूरी नहीं है, यह इधर ही हो, यह इधर हो सकता है, कि किसी भी व्यक्ति का बाय से अस्थान आपका कुछ दे रखा, और दाएं से कुछ दे रखा, एक पोजिशन पे, एक व्यक्त हो आएंगे तो रैंकिंग अरेंजमेंट पर बैसिकली हमें क्या करना है इस बात को समझना है कि अगर एक परसन का पोजीशन यहां पर कोई करें भो दस लोग को है हमनेवं ले लिया अबमने कहा है मैं एक हाउथ इंन सफान वायें से एक दी से जंब हर दस हो उसका दाएं से अस्थान देखेंगे हमने को यहां पर मान लिया एक्स वैखती है कोई उसका हमंने 22 स्थान जो लिया क्या लिया दसवा और哇 हमने बताना है किस इस पंक्ति में टॉटल कितने लोग पहली लोग है तो पहले बात तो मैं Kollege कि पहले इंब बता दिया है गत्सको एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरह, चोदा, पंद्रा, इस पंक्ति में कुल 15 लोग है, ठीक है, अगर छोटी संख्या है, तो आप ऐसे गिनके भी बता सकते हैं, लेकिन अगर संख्या बड़ी है, तो आप कैसे बताएंगे, हम य क्या है, इसमें, अगर आप कभी इस फॉर्मूले की जगे, आप सीधे कहेंगे, किसी एक वेक्ति का पोजिशन दे रखा है, लेफ्ट का प्लस राइट का जोड़ दिया और आपने टोटल बता दिया, तो गलत हो जाएगा, कारण क्या होता है, यहां माइनस वन होने का स्ज़्स Eddy, इसलिए माननने करते हैं, इसका करते हैं, मायनस वन करते हैं, एसे गिनने पे कितनी आ रहा है, इसमें, पंद्रा है, तो हमें क्या करना हो गाई, टोटल जानने के लिए लेफ्ट प्लस, राइट- वण अगर हम नहीं करेंगे, तो पंद्रा अंसर नहीं आएग, लेकिन हमारा एक्चुल आंसर क्या होना चाहिए ठीक है यह हो गया अगर अभी यह तो यह तो पंक्ति के लिए हो गया इसी तरीके से अगर इस तरीके स्कोई अस्तंब्र है तो किसी एक वेक्टिका दे रखा लेप से टॉप से रखा पंद्रा हलो है राम किसी ना आपसे पूछा राम का स्थान भाएं से छटवां तो अगर सब्स्राप इसको डारेट जोड़ते हैं तो शोले लोग आंगे जबकि एक्षुल में 15 लोग हैं तो 15 लोग हमें लाना है तो क्या करना होगा फार्मुले से निकाले क्यूंकि अगर संख्या बहुत बड़ी देदी कि यहां तो उमने पंक्टी बना के इसमें दिखाया है लेकिन अगर पंक्ती बना के नहीं दिखाएगा तो आप क्या करेंगे किसी व्यक्ति का स्थान ऐसे दे दिया बाएंसे बीस हुआ है और दाएंसे जो है पचास हुआ है तो बताइए इस पंक्ति में कुल कितने लोग है अगर अब यह आपको ना पता रहें लेफ्ट प्लस राइट जोड़ के माइनिस वन कवर दो आ जाएग इसी फॉर्मूले में हम लोग लेफ्ट इस इक्वल तो हम क्या लिखेंगे टोटल माइनस राइट प्लस वन समझ रहे हैं अगर हमें राइट निकालना है टोटल माइनस लेफ्ट है ब्लेश वन क्रोट यह तो हो गया इसके लिए अगर हमारा टॉप और बॉटम का लेकर करके चलना हो तो देखिए यहां टॉप से और यहां बॉटम तो यहां पर टोटल जो होगा बच्चों वही सेम चीज है टोटल जो होगा यह होगा टॉप प्लेस बॉटम माइनस बात समझ रहे हैं न अगर हमें टॉप से किसी बेक्ति का स्थान बताना है तो टॉटल माइनस अगर हमें बॉटम निकालना है टॉटल और प्लेस आपका हो जाएगा इधर इसको माइनस टॉप प्लस वन यह तीनों फॉर्मूले आपको याद रखना है सबसे पहले हम इसी पर कुश्चन करेंगे फिर हम अलग अलग टाइप बना के करेंगे पहले बहुत सिंपल प्रकार काव में इससे पर प्रस्शन करेंगे साधानार टाइप का मतलब जैसे किसी एक पंक्ति में दे nugखा किसी का अस्थान बाएं से बायरusta दे रखा किता है टोटल वह 52 यह रखा है तो हम इश το पर काम करेंगे तो सबसे पहला मैं सवाल लेता हुख सबसे पहला मैं सवाल लेता उसको द्यान से देखिएगा इस सवाल हमारा परहला किसी पंग्ति में Russian किसी पंग्ति में तो बाइयंसे राम का कि अस्थान 25 है तो 25 तथा दाय से दाय से 21 पंग्ति में कुल कितने लोग है पंग्ति में कुल कितने लोग है ठीक है कुछ करना है क्या इसमें ज्यादा दिमाग लगाना है नहीं न हमें क्या करना है सीधे 25 में 20 जोड़ देना एक माइनस करके मतलब आप यहां लिखेंगे टोटल लोग कितने होंगे इसमें तो हो जाएगा आपका 25 प्लैस 21 माइनस 1 टोटल 45 आंसर आपका है ठीक अगला कुश्यन हम लेते हैं कि एक पंग्ति में कुल कि तैटीस लोग है यदि यदि सतीस बाएं से ग्यारमा है तो दाएं से उसका कि यदि सतीस बाएं से ग्यारमा है तो दाएं से उसका अस्थान बताईए ठीक है ना इस कुश्यन को देखिए इस कुश्यन को देखिए शॉलωςन करेंगे तो आपको हमें टोटल दे रखा है टोटल कितना दे रखा है थार्टी थ्री लेट से प्लेस उसका दे रखा है कितना है यहारमा दे रखा है राइट से हमें पूछा है राइट से is equal to what तो हमें पता है टोटल तो हमें राइट से निकालना है तो टोटल माइनस लेफ्ट प्लस वन तो यहां हो जाएगा 33 माइनस 11 प्लस वन तो यहां इस एक यह आपका अंसर हो जाएगा कोई कन्फ्यूजन किया कर यहां किसमझ में आ रहा है यह मारा टाइप का प्रश्ण चल रहा है कौन से टाइप का टाइप फरस्ट का प्राश्ण है बहुत स्पाइस है यह लगबग आपके सभी और दीरे और रागे बढ़ेंगे और यह देखिए हम लोग जो चीजें पढ़ रहे हैं यह लगबग हम सभी को आस्पेक्ट बना के चलें आप किसी भी एक्जाम के लिए अगर जा रहे हैं तो रिजनिंग कहने का मतलब यह नहीं हो आपको रिजनिंग पूरा आना चाहिए पूरा रिजनिंग आपको अच्छे से स सामने तो इस टाइम पर हम आपको इस्पेसली स्लैबस लिखा देंगे कि बेटा यह यह टॉपिक आपके स्लैबस में है इसको पढ़के जाओ क्यूंकि आज का जो टाइम है इस टाइम डूरेशन में आप देखें तो बिभीन प्रकार के अलग-अलग प्रकार के जो है फिल ठीक है आप लोग भरी देते हैं तो हम लोग उसी साब से काम करेंगे ठीक तो इसमें हम लोग जो है यह समझ में आ गया कोई दिखकर तो नहीं अगला एक कुश्चन और लेते हैं राम की स्थिति कक्षा में कुश्चन है मारा हाँ भी नहीं उसर नहीं मिटाएंगे उदर आप नोट करते है चलिए राम की स्थिति कक्षा में उपर से नंहीं तथा नीचे से 28 कैंते हैं तथा नीचे से 38 है नीचे से 38 है तो कक्षा में कुल कितने छात्र हैं तो कक्षा में कुल कितने छात्र हैं यह आपका कुश्चन है उसी प्रकार का प्रश्ण है बिल्कुल है ना इसमें कोई दिक्कत तो है नी प्रश्ण एकदम उसी टाइप का है अगर हम करेंगे तो यहां पर फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे वाई टॉप बाटम मौला टॉटल इस इक्वल टू टू टॉप प्लेस बॉटम माइनस वन टॉप से कितना है ठीक है यह आपका टॉटल अंसर आ गया अपका टॉप से दे रखा है बॉटम से दे रखा है अपने वेलू पूट किया और कोश्चन ले आए यह आपका टाइप फर्श्ट था अब इसी में हम इसी फॉर्मूले से लगाएंगे टाइप सेकेंड का जब अस्थान परिवर्तन कर लेते हैं जब अस्थान परिवर्त हमारे पढ़ाने से जो है हम यहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ प्रयास करते हैं कि जितना ज्यादा से जबहुत सारे प्रशन करा पाएंगे डिश्टल क्लाश्रूम वगएरा का प्रयोग करेंगे तो उस टाइम पर ज्यादा से ज्यादा कॉश्चन प्रैक्टिस कराया जा सकता है ऐसे आपको सिर्फ मैं कॉंसर्ट बताने का प्रयास करता हूं कि कितना ज्यादा से ज्यादा हम आपको कॉंसर्ट बता दें और आपके जो कॉश्चन हैं मैं कितना भी यहां 100-200-1000 कब्रेगा तब आपकी एक्ट्राइअ टैयारी कैसे होगी कैसे टैयारी कैसे होगी क्योंकि कमियां आपको पता चल रही है आप कित नहीं लगा पा रहें जैक्स गिसके होने सब दयार करने की तो आप लोग उसको फॉलू किया करें टाइब सेकेंड का हम पहला प्रस्ट ले और हम लेते हैं है तो हम लेते हैं किसी पंगति में किसी अंकि ने राम बाएं से दस्वां तथा श्याम दाएं से सात्मा है यह दि दोनों ने कुश्चन को ध्यान से समझने का प्रयास करिए गई यह दि दोनों ने अपने अस्थान को परश पर बदल लिया हो यह दि दोनों ने अपने अस्थान को परश पर बदल लिया हो मतलब एक दूसरी के अस्थान को इंटर्चेंज कर लिया हो मतलब राम स्याम के अस्थान पर और स्याम राम के अस्थान पर बदल लिया हो और इस इस इस्थिती में राम का बाइन से अस्थान 25 हो जाता है है तो पंक्ति में कुल कितने लोग है लोग है यह आपका प्रश्ण इसमें पूछ सकता है श्याम का दाएं से अस्थान बताईए कुश्चन में पंक्ति में कुल कितने लोग है और दूसरा पूछ सकता है श्याम का दाएं से अस्थान बताईए तो दिखेगा इस प्रश्ण को लोग लगाते हैं हल करते हैं कि देखेंगा इसमें समझने का प्रयास करिएगा अच्छे से कि यहाँ पे कि शॉलूशन हम देखेंगे किसी पंक्ति में राम बाय से दस्वा है राम बाय से दस्वा है ध्यान दीजिए हमने एक पंक्ति बना लिया राम इसमें जो है बाय से क्या है यहां दस्वा कौन है और श्याम दाय से क्या है सात्वा है यहां सात्वा कौन है अब क्या रहा है दोनों ने अपनी इस्तिती चेंज कर ली हम एक और पंक्ति बना देते हैं दोनों अपनी स्थिती क्या कर ली है तो यहां आ जाते हैं राम कि अस्थान कौन सा हो जाता है बाएसे राम परसपर चेंज होने पर इसी स्थिती में राम का बाएस अस्थान 25 हो जाता है यहां 25 हो जाता है कहां से बाए से किसका राम का स्थान और इनका स्याम का पता नहीं लेकिन इस स्थिति इस पोजिशन पे दस्वा स्थान है दाए से बाए से ऐसा मान सकते हैं और इस स्थिति में इधर से कौन सा स्थान है साथमा दाएं से और बाएं से आपका दसवा है कहने का मतलब इस जगह पे राम था इस जगवे पिस का था तो इस पोजीशन की वैलु तो राम की अगली स्थिती जो है 22-25 वी हो गई तो अब हम इधर वाले को भूल जाएं बस इसको याद रखो माल लीज़े यहां पर कोई यह कही बेखती था जिसका 22 अस्थान 25 वा और दाइस अस्थान क्या था सात्मा था बात समझ रहे न तो हमारे पास टोटल पंक्ति में लोग कित हो जाएगा 6 आपका कितना जाएगा 31 यह आंसर आ गया ठीक है अब दूसरा कोश्चन कह रहा है कि स्याम का दाइस अस्थान बताइए स्याम का दाइस अस्थान तो स्याम का 22 अस्थान क्या है दसमा जो पहले राम का था तो वहीं स्याम का हो गया क्योंकि स्याम राम के हमारा राइट से हमें निकालना है तो हमें पता राइट निकालने के लिए हम लोग लोग क्या करते हैं टोतल माइना माइन सबस्ट अर लेफट एक undertaken कितना है ताईट एक कितना हो जिए करें 22 आंसर आएगा ना प्रश्न यह समझ में आया क्या यह प्रश्न समझ में हमने क्या किया कोश्चन में दे रखा पहले जो इग्जैक्ट पोजिशन इनकी थी पहले इनकी लेफ्ट से और राइट से जो पोजिशन दे रखी थी बच्चों यहां देखिए जो इनका पोजिशन पहले से दे रखा था हमने उसको इंटरचेंज किया बाई यह पोजीशन तो नहीं खिसका ना सिर्फ आदमी बदल गया जहां राम था हुआ स्याम आ गया जहां स्याम था राम आ गया तो इनके बदलने से इनका इंग्जैक्ट जो पोजीशन लेफ्ट राइट से था वो तो भी चेंज हुआ बस हमें एक और नई जानकारी मिल गई कि जब इन्होंने अपनी स्थिती बदली तो राम की नई स्थिती बाएं से पच्चीसवी है बात समझ में और यही क्लू हमारे लिए कुश्चन का सॉलूशन बन गया बात समझ रहा है यह जैसे हमें पता चला तुर कुश्चन है लेकिन लेंगवेज को समझपाने की बात है कि कर रहा है कि 33 आत्रों कि कल्द्र में आननद का रेंक 13 म है के संमझ पूछ लए कर दो ऺड़ी कर गज़ा रहा है लनुछार तो पूछ लोगे जबंग समंतरा ना Vanessa Va सक्वारनillas futures फ Tik elas समय नीचे सेंट पांच विद्यारती घुब सबस्किषपाइब कर ठीक है कैसी देख्येगा तो कहां पूछ रहा है आनंद और विम्ला के बीच कितने चh touch कि नी कितने मांद ऑर शात्रों कि संख्या दे रखका है तै सांदग हमारे पास जो कुल शात्रों की संख्या वो कितनी है catsh है ऊपर से तेरहवी रेंग कौन है महां संदे यहा पर तेरहवी रेंग पे हैं तेरहवा किसका है में आनंद है अश्रीकरbers ए्ट यह यह III हम्रें प्रेंग है और यहां कहीं विमला है जिसके नीचे कितने लोग हैं पाँच लोग हैं तो मतलब इनकी रेंग क्या हो गई छटमा हो गया यहां विमला है बात समझ रहा है ना इसके नीचे पांच लोग है एक दो तीन चार पांच लोग टोटल इनकी रहेंग छटवी हो गई नीचे से कर आप गिनेंगे तो कॉंसेप्ट समझ में आ रहा है कह रहा है इनके बीच में कितने लोग हैं इनके बीच में कितने लोग हैं यहां ध्यान दीजेगा यह आनंद का पोजीशन यह बिमला का पोजीशन है बात समझ रहे हैं यह आनंद का पोजीशन और यह बिमला का पोजीशन आपको पता इस पू और चटमें नमबर पर नीचे से यह तो 13 और 6 कितना हो गया उननीस तैटीस में से 19 माइनस कर देंगे तो यह बीच वाले मिल जाएंगे क्यों क्यों कि यह टोटल कितने है तैटीस है तो यहां हम कहेंगे को यहाँ पर सिम्पल सी बात कोई ज्यादा कांसेप्ट नहीं लगाना ना यह बिमला बिमला के बीकशत्री जहांडिया या आनन्द और बिमला के बीच जात्रों की शंख्या कितनी हो जाएगी 33 माइनस तेरे प्लेस छे कितना आ जाएगा इसमें 19 माइनस करेंगे तो कितना आएगा कि 24 आएगा 19 माइनस करने पर श्री करना मतलब यहाँ पर 14 लोग आएंगे एक बात हमेशा याद रखिएगा इसको आप दूसरे तरीके से फॉर्मूलय से भी लगा सकते हैं कैसे में formula सा second method आपका जो formula method आपका जो formula method समझ रहे ना राइट से अगर हम निकालेंगे तो राइट से निकलेगा तो टोटल मतलब 33 माइनस तेरे प्लेश वान तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 20 और 21 राइट से इनका पोजिशन क्या आया कॉंसेट क्लियर है 21 आया अब नीचे से हमें पता है छे लोग यह है तो 6 इस माइनस कर दो कितना आया चाउदेच है 20 और माइनस प्लस इनका रैंक दो बार आ जाएगा ना नीचे से काउंट होते गया है नीचे से तो एक बार और माइनस यहां पर यह आएगा 15-1 तो यह आपको मिल जाएगा बीच में जितने लोगा चाहँद है अब आप कहेंगे सर यहां से 6 माइनस किया यह साथ क्यों कि इसका जो है आनंद का जो पोजीशन है यहां से कौन सा है 13 जब यहां से हमने निकाला तो क्यों साया एक कीसमा टो यह चठमा भी तो काउंट होकर करें इसमें तो कॉन Score में और कर दिये दोटीट All फार यहां तो दिपर यहां तो यह सक्वार मांने स्से। लगा सकते हैं जोंट अगर यह आपको नहीं समझ में यह भी नहीं अगर आपको समझ में आ रहे हैं तो आप एक बार इसका निकाली है इधर से फिर एक बार इसका निकाली फिर दोनों को माइनस कर दिए तब इसके बीच का जाएगा फिर माइनस दो करना पड़ेगा माइनस दो क्यों करना पड़े आपको यह ज्यादा लग रहा होगा कि दोनों का अलग अलग पोजिशन दे रखा तेरह और छटमा हमने क्या किया सीधे हमने 33-13 प्लस इसको माइनस कर दिया यह आपका आगया 14 को दिक्कत है तो यह भी एक बहुत बहुत बहतरीन कोश्चन है आपका जो अब फिलाल रैंकिंग अरेंजमेंट का आई होप आपको यह समझ आ रहा होगा कि इसमें आपका जो है ससी के जितने भी प्रेश्ट में आपके इस बुक्त में दे रखे हैं कि आपके इसी प्रकार से हैं सब कि इसमें एक नीम्बू वाला प्रश्ण है भाई इसको देखके करेंट अफेयर याद आ गया किस समय जो है नीम्बू 400 रुपया पर केजी चल रहा है कुछ जगहों पर महराष्ट्र अगेरा में ने कि इस चार सो रुपय केजी नीम्बू है अपने भारत में ही भाई न्यूश पढ़िए कि स्री लंका चाइना से दोस्ती बहुत जबदास्त कर लिया था दिखालों आपर के स्रेलंका की गलती नहीं है क्या है कौरोना की को रोड़ा ने डूबाया कारण है कि श्री लंका्न सब्से ज़्यादा उसकी जो रिविन्यू्हीं होती है एकोनॉम्य तोरिज्म की वजह से चलती है और कोविट ने साल से ऐसा हालात किया कि वहां पर टूरिज्म एकदम प्रभावित हो गया तूरिज्म यहां से टूर कोई जाता नहीं है अब कहीं पर ठीक है घर में बैठे रहते हैं तो स्री लंका की हालात हो गई समझ रहे बात को तो यह situation है और कोई दिखकत नहीं है इसमें हमने जो question किया है इसमें हम लोगों ने पहले टाइप का और दूसरे टाइप का अच्छे प्रकार से जितना question cover होने लाइक था हमने concept वाले cover करा दिये अब इसमें और विविन प्रकार के हम लो question करेंगे और चोटा है उतना बड़ा है सबसे छोटा कौनज से चोटा कौनन सबसे बड़ा कौन है आफ देखते हैं एक चॉर्य डिए बी-पिस से बड़ा नहीं है cd से बड़ा है तो ऐसे करके आपके उसमें आपकी कुश्यन में दिया होता है तो आपको उसको समझना होता है और बताना होता है कि सबसे छोटा कौन सा है और फिर कौन किसे छोटा है तो इस टाइप कभी हम लोग इसमें प्रसंद करेंगे इसमें दो तीन लेक्चर हम लोग ले करके चलेंगे और प्रयास करेंग इसको पूरी तरीके से cover किया जाए तो आज के इस lecture में इतना ही रखते हैं ठीक है Thank You